हेलो नमस्कार दोस्तों, JHARKHAND LIVE के यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का यहां पर स्वागत है। दोस्तों आज है यहां पर 29 नवंबर और आज हम लोग यहां पर झारखंड के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स क्वेश्चंस यहां पर देखने वाले हैं। तो अगर आप JHARKHAND LIVE चैनल में अगर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही जो बेल आइकन बना हुआ है उसको प्रेस कर लीजिए ताकि आगे का जो भी अपडेट्स आएगा, वीडियो आएगी, नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको यहाँ पर मिल जाया करेगी। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और डेली मॉर्निंग में यहाँ पर छः बजे जो है वो करंट अफेयर्स की वीडियो आती है, तो आप इसे जरूर देखा करें। और साथ ही जो है पीडीएफ के लिए आप Telegram group हमारा ज्वाइन कर सकते हैं, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, तो आप वहाँ पर ज्वाइन कर लीजिए। आप लिंक क्लिक करके आपको डेली शाम के सात बजे वहाँ पर पीडीएफ प्रोवाइड कर दी जाती है। तो चलिए आज का यहाँ पर हम लोग जो है वो महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स क्वेश्चंस उनतीस नवंबर के वो हम लोग यहाँ पर देखते हैं। तो आज का पहला प्रश्न है यहाँ पर आपका, उन्नीसवीं झारखंड राज्य शतरंज प्रतियोगिता का खिताब किसने जीत दर्ज की है? ठीक है, तो उन्नीसवीं झारखंड राज्य शतरंज प्रतियोगिता का खिताब किसने जीत दर्ज की है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number A is right answer हो जाएगा। प्रीतम सिंह ने यहाँ पर जीत दर्ज की है। किसने? प्रीतम सिंह ने यहाँ पर उन्नीसवीं झारखंड राज्य शतरंज प्रतियोगिता का खिताब जीत दर्ज की है। तो option number A is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए डिटेल्स में यहाँ पर देख लेते हैं। तो पूर्वी सिंहभूम के प्रीतम सिंह यहाँ पर जो है वो ने सात दशमलव पाँच अंक के साथ एक बार फिर आदित्य बिरला स्मारक उन्नीसवीं झारखंड राज्य शतरंज प्रतियोगिता में चैंपियन बनने का गौरव हासिल किया है और दूसरे स्थान पर सात अंक के साथ प्रियंका कुमारी उप विजेता रही हैं। तो ये याद रखिएगा, प्रीतम सिंह ने यहाँ पर जो है वो आदित्य बिरला स्मारक उन्नीसवीं झारखंड राज्य शतरंज प्रतियोगिता के यहाँ पर जो है चैंपियन बने हैं। तो option number A is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, संविधान दिवस के मौके पर न्यायुक्त नवनीत कुमार ने कौन सी रथ रवाना की है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number B is right answer हो जाएगा, संविधान रथ। कौन सा रथ? संविधान रथ। यहाँ पर जो है वो संविधान दिवस के दिन जो है वो न्यायुक्त नवनीत कुमार ने यहाँ पर संविधान रथ की रवाना की है। तो option number B is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए डिटेल्स में इसको भी देख लेते हैं हम लोग यहाँ पर। तो संविधान दिवस के मौके पर मंगलवार को सिविल कोर्ट परिसर में आयोजित कार्यक्रम में न्यायुक्त नवनीत कुमार एवं जिला बार एसोसिएशन के अध्यक्ष एसपी अग्रवाल ने यहाँ पर संविधान रथ को रवाना किया है। ठीक है, तो option number B is right answer यहाँ पर हो जाएगा। संविधान दिवस कब मनाया जाता है? छब्बीस नवंबर को मनाया जाता है। और जो हमारे देश में संविधान जो है अंगीकृत कब किया गया था? छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ को हमारा संविधान जो है वो देश द्वारा अंगीकृत किया गया था, तो ये भी याद रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर झारखंड हाईकोर्ट के आदेश जो भी ऑर्डर होंगे वहाँ पर से, तो झारखंड हाईकोर्ट के आदेश के प्रति अब अंग्रेजी के अलावा और किस भाषा में वेबसाइट पर उपलब्ध कराया जा सकेगा। वेबसाइट पर जो है आप वहाँ पर अंग्रेजी के अलावे और कौन से भाषा में यहाँ पर जो है वो पढ़ सकते हैं और उपलब्ध कौन से भाषा में कराया जाएगा। तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number B is right answer हो जाएगा, हिंदी भाषा में। ठीक है, कौन सी भाषा में? हिंदी भाषा में यहाँ पर जो है झारखंड हाईकोर्ट के आदेश होंगे वो वेबसाइट पर यहाँ पर हिंदी भाषा में भी उपलब्ध कराई जाएगी। तो option number B is right answer यहाँ पर हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए यहाँ पर डिटेल्स में देख लेते हैं। तो न्यायिक अकादमी धुरवा में संविधान दिवस पर जो है वो आयोजित कार्यक्रम के दौरान राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू एवं chief justice doctor Ravi Ranjan ने संयुक्त रूप से इसे जो है वो लॉन्च किए हैं। ठीक है, तो option number B is right answer हो जाएगा यहाँ पर। अब झारखंड हाईकोर्ट का जो आदेश होगा वो अब यहाँ पर हिंदी में भी वेबसाइट पर जारी किया जाएगा। चलिए अगले प्रश्न चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, राज्य में यूनिसेफ एवं नव भारत जागृति केंद्र द्वारा पत्रकार कार्यक्रम 2019 का आयोजन कहाँ किया गया है? ठीक है, तो राज्य में यूनिसेफ एवं नव भारत जागृति केंद्र द्वारा बाल पत्रकार दो कार्यक्रम 2019 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number B is right answer यहाँ पर हो जाएगा। कहाँ किया गया है? इटकी में इसका आयोजन किया गया है। ठीक है, तो option number B is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए डिटेल्स में इसको भी यहाँ पर देख लेते हैं। तो इटकी के लक्ष्मी गजेंद्र मध्य विद्यालय में यूनिसेफ और नव भारत जागृति केंद्र द्वारा बाल पत्रकार कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। इसकी शुरुआत वर्ष 2009 में की गई थी। ठीक है, और यह योजना जो है वो यहाँ पर पाँच प्रखंडों के साठ सरकारी मध्य विद्यालयों में चलाई जा रही है। तो कुल जो है यहाँ पर देख लीजिए, यह योजना जो है वो पाँच प्रखंडों के साठ सरकारी मध्यालय मध्य विद्यालय में चलाई जा रही है। इसमें बच्चों को बाल पत्रकार बनाकर उनकी बौद्धिक क्षमता विकसित करने की पहल की जाती है। ठीक है, बच्चे लोगों को यहाँ पर पत्रकार बना दिए जाते हैं और उनसे जो है सवाल और प्रश्न जो है वो पूछने के लिए बोला जाता है और जवाब भी उन्हीं लोगों से, बच्चों लोग से पूछा जाता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका जो है बी इज राइट आंसर हो जाएगा, इटकी में इसका आयोजन किया गया है। अच्छा, अब यूनिसेफ आया है तो यूनिसेफ का फुल फॉर्म क्या है? यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रंस फंड। क्या है? यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रन फंड है इसका फुल फॉर्म। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? न्यूयॉर्क में है। कहाँ पर है? न्यूयॉर्क में इसका हेडक्वार्टर है। इसकी स्थापना कब हुई थी? दिसंबर 1946 में हुई थी। कब हुई थी? दिसंबर उन्नीस में इसकी स्थापना हुई थी और हेड जो अभी वह हैं वो कौन है? हेनरिटा एच फोरे हैं। कौन है? हेनरिटा एच फोर हैं जो अभी की यूनिसेफ के हेड हैं। तो यहाँ पर option number B is right answer हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, बायोटेक्नोलॉजी के क्षेत्र में रामकृष्ण धर्मार्थ फाउंडेशन आरकेडीएफ विश्वविद्यालय और किसके बीच शोधपरक अध्ययन के लिए यहाँ पर करार हुआ है, एमओयू हुआ है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number C is right answer हो जाएगा, बोन्सी बायोसाइंस प्राइवेट लिमिटेड के साथ। किसके साथ? बोन्सी बायोसाइंस प्राइवेट लिमिटेड के साथ यहाँ पर जो है वो आरकेडीएफ रामकृष्ण धर्मार्थ फाउंडेशन विश्वविद्यालय जो कि रांची में स्थित है उसके और बंसी बायोसाइंस प्राइवेट लिमिटेड के बीच जो है यहाँ पर शोध परक अध्ययन के लिए यहाँ पर करार हुआ है। तो option number C is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए डिटेल्स में देख लेते हैं यहाँ पर। तो इसके तहत विद्यार्थियों को यहाँ पर शोध परक अध्ययन के लिए प्रेरित किया जाएगा। ठीक है, तो option number C is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, रांची जिले के कितने मतदान केंद्रों को महिला स्पेशल बूथ बनाया गया है? ठीक है, तो इस मतदान केंद्र में जितने सारे जो यहाँ पर कर्म, कर्मचारी होंगे, जो यहाँ पर मतदान कर्मी होंगे, वो कौन होंगे? महिलाएं होंगी। तो यहाँ पर इसीलिए इसका नाम रखा गया है महिला स्पेशल बूथ। तो यहाँ पर रांची जिले के कितने मतदान केंद्रों को महिला स्पेशल बूथ बनाया गया है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number B is right answer हो जाएगा। कुल 21 मतदान केंद्र जो है वो यहाँ पर महिला स्पेशल बूथ बनाया गया है। तो इस मतदान केंद्र में जितने मतदान कर्मी होंगे वो सभी महिलाएं होंगी। ठीक है, तो option number B is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए डिटेल्स में देख लेते हैं यहाँ पर। तो रांची जिले के 21 मतदान केंद्रों का संचालन महिलाओं के द्वारा किया जाएगा। इसमें पीठासीन अधिकारी से लेकर सभी मतदान कर्मी महिलाएं होंगी। मतदान केंद्र की सुरक्षा में भी महिला पुलिसकर्मी की तैनाती होगी। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी इज राइट आंसर हो जाएगा। कुल 21 मतदान केंद्रों को यहाँ पर जो है वो महिलाओं के ऊपर सौंपी गई है। ठीक है, तो option number B is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, झारखंड के किस छात्रा को जर्मनी सॉरी जर्मन एम्बेसी द्वारा सम्मानित किया गया है? तो झारखंड के किस छात्रा को जर्मन एम्बेसी द्वारा सम्मानित किया गया है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number A is right answer हो जाएगा। श्रेष्ठा सृजनी को यहाँ पर जर्मन एम्बेसी द्वारा सम्मानित किया गया है। ठीक है, तो option number A is right answer हो जाएगा। श्रेष्ठा सृजनी को यहाँ पर जर्मन एम्बेसी द्वारा सम्मानित किया गया है। अच्छा, क्यों सम्मानित किया गया है वो चलिए हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं डिटेल्स में।
तो जे एस सी स्टेडियम में बीते सात नवंबर को देश स्तरीय जो है यहाँ पर पेंटिंग प्रतियोगिता का आयोजन किया गया था, जिसमें श्रेष्ठा सृजनी प्रथम स्थान पर रही थी। यह प्रतियोगिता विद्यार्थियों और युवाओं में ऊर्जा संरक्षण के प्रति जागरूकता लाने के लिए यहाँ पर आयोजन की गई थी। इसे जो इस कार्यक्रम का जो है यहाँ पर भारत और जर्मन ऊर्जा कार्यक्रम के तहत आयोजित किया गया था और उसी में यहाँ पर जो है वो श्रेष्ठा सृजनी को यहाँ पर जर्मन एम्बेसी द्वारा नई दिल्ली में सम्मानित किया गया है। ठीक है, तो option number A is right answer हो जाएगा यहाँ पर। श्रेष्ठा सृजनी जो है यहाँ पर जे वी एम श्यामली रांची की एक छात्रा है, आठवीं कक्षा की। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, अगला प्रश्न है यहाँ पर मास्को में आयोजित यूरेशिया इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में किस नागपुरी फिल्म के डायरेक्टर को फीचर कैटेगरी में बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड दिया गया है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number C is right answer हो जाएगा, नंदलाल नायक को। कौन, किसको? नंदलाल नायक को यहाँ पर फिल्म धुमकुड़िया, ठीक है, हाल ही में जो है ये हर जगह यहाँ पर विदेशों में भी इसको यहाँ पर लॉन्च किया जा रहा है, प्रदर्शनी की जा रही है। और यहाँ पर मास्को रूस में आयोजित यूरेशिया इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में भी यहाँ पर धुमकुड़िया फिल्म के डायरेक्टर जो नंदलाल नायक है उनको यहाँ पर जो है वो डायरेक्टर को फीचर कैटेगरी में बेस्ट डायरेक्टर का यहाँ पर अवार्ड दिया गया है। ठीक है, तो याद रखिएगा option number C is right answer हो जाएगा नंदलाल नायक को। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न चलते हैं। अच्छा, यहाँ पर देख लीजिए नागपुरी फिल्म धुमकुड़िया के लिए यहाँ पर नंदलाल नायक को बेस्ट डायरेक्टर का यहाँ पर जो है वो अवार्ड दिया गया है। ठीक है, और यहाँ पर अच्छा रसिया आया है तो यहाँ रसिया देख लीजिए, कैपिटल जो है वो क्या है, मॉस्को है, करेंसी जो है वो रूबल है और प्रेसिडेंट जो है वो कौन है, व्लादिमीर पुतिन है। कौन है? व्लादिमीर पुतिन है यहाँ पर प्रेसिडेंट है। चलिए अगले प्रश्न चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर इक्कीसवीं एशियन मास्टर्स एथलेटिक्स के लिए झारखंड में कुल कितने खिलाड़ियों का चयन किया गया है? ठीक है, इक्कीसवीं एशियन मास्टर्स एथलेटिक्स के लिए झारखंड में कुल कितने खिलाड़ियों का चयन किया गया है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number D is right answer हो जाएगा, कुल तेरह खिलाड़ियों का चयन किया गया है। कितने खिलाड़ियों का चयन किया गया है? तेरह खिलाड़ियों का चयन किया गया है। तो option number D is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए डिटेल्स में देख लेते हैं। मलेशिया के कुचिंग सरवाक शहर में दो दिसंबर से यहाँ पर शुरू हो रहे इक्कीसवीं एशियन मास्टर्स एथलेटिक्स के लिए झारखंड से कुल तेरह एथलीट का यहाँ पर चयन किया गया है। तो option number D is right answer यहाँ पर हो जाएगा। अच्छा, अब आया है मलेशिया, तो मलेशिया की कैपिटल क्या है? कुआलालंपुर है। क्या है? कुआलालंपुर जो है यहाँ पर मलेशिया की कैपिटल है। लैंग्वेज जो है वो क्या है? मलाय है। क्या है? लैंग्वेज जो है वो मलाय है। और पीएम जो है वो कौन है? महाथिर मोहम्मद है। कौन है? महाथिर मोहम्मद जो है यहाँ के पीएम है। तो option number D is right answer यहाँ पर हो जाएगा। कुल तेरह लोगों का यहाँ पर चयन किया गया है। चलिए अगले प्रश्न चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद में झारखंड से किसे राष्ट्रीय मंत्री बनाया गया है? तो झारखंड से किसे राष्ट्रीय मंत्री बनाया गया है अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद की?
तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number C is right answer हो जाएगा, विनीता उरांव को। किसको? विनीता उरांव को यहाँ पर अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद द्वारा परिषद में जो है यहाँ पर राष्ट्रीय मंत्री बनाया गया है। तो option number C is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए अगले यहाँ पर डिटेल्स में देख लेते हैं। यहाँ पर अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के राष्ट्रीय कार्य समिति में झारखंड से ग्यारह प्रतिनिधियों को शामिल किया गया है एवं गुमला की विनीता उरांव को परिषद का राष्ट्रीय मंत्री बनाया गया है। ठीक है, तो option number C is right answer हो जाएगा। विनीता उरांव को यहाँ पर जो कि गुमला की हैं उनको यहाँ पर राष्ट्रीय मंत्री बनाया गया है। अच्छा, अब एबीवीपी आती है यहाँ पर, तो एबीवीपी के बारे में हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। स्थापना कब हुई थी एबीवीपी की? यहाँ पर अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद की 9 जुलाई उन्नीस सौ उनचास को इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय जो है वो इसका मुंबई में है और उद्देश्य जो है, मोटो जो है वो क्या है, राष्ट्र का पुनर्निर्माण। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर आंसर ऑफ द डे है यहाँ पर, और आपको इसका जो है कल प्रश्न आपसे पूछा गया था और उसका सही आंसर जो है वो देख लीजिए यहाँ पर। झारखंड से किसे मिसेज ब्यूटी आइकन इंडिया में फाइनल में विनर घोषित किया गया था? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number A is right answer हो जाएगा। हरप्रीत मेहरा को यहाँ पर मिसेज ब्यूटी आइकन इंडिया यहाँ पर फाइनल विनर घोषित किया गया था। तो option number A is right answer यहाँ पर हो जाएगा। तो झारखंड के जमशेदपुर के रहने वाली मॉडल हरप्रीत मेहरा ने राष्ट्रीय स्तरीय Miss and Mrs beauty icon India का खिताब जीत हासिल की थी। ठीक है, तो option number A is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन ऑफ द डे देख लेते हैं यहाँ पर। इसका सही आंसर जो है आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि झारखंड में पहला दुग्ध प्रौद्योगिकी कॉलेज की शुरुआत कहाँ की गई है? झारखंड में पहला दुग्ध प्रौद्योगिकी कॉलेज की शुरुआत कहाँ की गई है? हजारीबाग में, रांची में, या फिर आपका यहाँ पर सिमडेगा में, या फिर दुमका में? तो इसका सही आंसर जो है वो कमेंट करिएगा, कमेंट करके इसका सही आंसर जो है आपको बताना है। तो ये थी आज की यहाँ पर महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स और उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो जो है पसंद आई होगी। जरूर लाइक करिए और चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दिया करिए ताकि अधिक से लोग यहाँ पर जुड़ सकें।